आज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ because ये मेरे पूरे लाइफ का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो बनने वाला है और इस वीडियो में मैंने इतना ज़्यादा नॉलेज डाल रखा है कि ये वीडियो मुझे वन मिलियन सब्सक्राइबर दे सकता है। इस वीडियो में आपको मेरा मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी जो कि मैंने खुद बनाया है ds Reversal, जिसमें कि ऑपरेटर्स का एंट्री आपको देखने को मिलेगा बड़े से बड़ा। आज तक आपने विदाउट ds Reversal सीखे हुए 300-400 पर लॉट कमाए हो, अब से आप 1400, 1500, 1600, 2000, 2500, 3000, 3500 रुपये पर लॉट, 6000, 5000 के इन्वेस्टमेंट पर आप कमा सकते हो। छोटा छोटा प्रॉफिट्स नहीं कमाना है, हमें पूरा रेंज पकड़ना है। अगर इसको पूरा अच्छे से सीख जाओगे guys, with one part, two part, three part आने वाले हैं। बस आपके लाइफ में यही वीडियो चाहिए अगर आपको प्रॉफिटेबल और पैसे कमाना है तो। अभी आप गाइज इस वीडियो में जाने से पहले बहुत अच्छे से तीन चीज़ें समझ लो, कमिटमेंट, फोकस और डेडिकेशन। डेडिकेशन के साथ आपको देखना है, कमिटमेंट रखना है कि बीच में कोई और चीज़ नहीं करोगे, फोकस के साथ हर एक पॉइंट को लिखोगे। मैं दो तीन चार जितने वीडियोस लाने होंगे मैं ले आऊँगा, इसको और डिफाइन करता रहूँगा और रिफाइन करता रहूँगा। ds Reversal आपके लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है। आज का दिन लिख लो अगर आप देख रहे हो वीडियो को। वैसे गाइज मैंने जैसे बोला आपको कि ये वीडियो मुझे वन मिलियन सब्सक्राइबर दे सकता है। फिलहाल 64,209 सब्सक्राइबर्स हो रहे हैं हमारे चैनल पर। आप जब इस वीडियो को देख रहे होंगे, आज देख रहे हो या डेढ़ साल बाद देख रहे हो, कितने सब्सक्राइबर पर आप देख रहे हो ज़रूर लिखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं विथ अ गुड वाइब्स। और मैं मानता हूं कि आप एक बढ़िया व्यूअर है, बढ़िया से आप इस वीडियो को लर्न करना चाहते हैं, इस स्ट्रैटेजी को लर्न करना चाहते हैं। ds Reversal पर आपका स्वागत है।
तो चलो गाइज वन मिलियन सब्सक्राइबर वाले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं on our charts. First of all guys, ये वीडियो एकदम भी छोटा नहीं होने वाला है because ये मेरे 700 से 800 वीडियोस मैंने बनाए हैं, उन सब में से सबसे इम्पॉर्टेंट वीडियो है because ये एक ऐसा स्ट्रैटेजी है जो कि आपको 300-400 पर लॉट लेकर जो एग्जिट कर जाते हो उससे रोकेगा। और आपको आज तक अगर मार्केट ने सिर्फ 300-400 पर लॉट दिया है तो अब से मार्केट आपको हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार, पैंतीस सौ पर लॉट देगा। गाइज ये जो बातें मैं बोल रहा हूँ ये बिल्कुल भी हवा में नहीं है because इन सब का रिकॉर्डिंग्स आपको Abhay Trading चैनल पर यूट्यूब शॉर्ट्स पर मिल जाएंगे, सारे रील्स पर मिल जाएंगे। इसका सारा का सारा प्रूफ दिया हुआ है, मेरे खुद के एंट्रीज भी दिए हुए हैं। तो गाइज इतने बड़े टारगेट्स तक कैसे होल्ड करते हैं सर, उसके लिए आपको चाहिए होंगे ऑपरेटर्स का एंट्री। तो वो ऑपरेटर्स के एंट्री मैं आपको इस चार्ट पर अब दिखाने वाला हूँ। फर्स्ट आपको ध्यान रखना है time frame management is the key to each and every liquidity zone, ठीक है। तो time frame management is the most important part, ठीक है। वैसे अभी मार्केट ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, मार्केट अभी ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, तो अभी ऑल टाइम हाई को लेकर नहीं चलेंगे, ठीक है। ऑल टाइम हाई का अलग स्ट्रैटेजी है, डेली टाइम फ्रेम पर हमें डिमांड एंड सप्लाई जोन निकालना पड़ता है। ds Reversal का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि मार्केट रिवर्स करता है, मार्केट डिमांड जोन से एकदम से ऊपर रिवर्स करेगा, गिरते हुए मार्केट एकदम से टच करके एकदम ऊपर चला जाएगा और बढ़ते हुए मार्केट में सप्लाई को टच करते ही रिवर्स कर जाएगा। ऐसे लेवल्स पर होते हैं ऑपरेटर्स। ऑपरेटर्स का खुद का एक इंटरेस्ट होता है, ऑपरेटर्स ने हजारों लाखों रुपए लगाए हुए होते हैं ऐसे लेवल्स पर, तो उनके साथ हमें एंट्री करना है, उनके साथ हमें एग्जिट करना है विद बिग प्रॉफिट्स। और ये जो प्रॉफिट्स होते हैं ना, ये 15 से 20 मिनट के अंदर आपको डेढ़ से दो हज़ार रुपये दे देगा पर लॉट। इसके लिए आपको वेट करना ज़रूरी है और दिन का एक ट्रेड एनफ है। और इस ट्रेड का सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसके स्टॉप लॉसेस एकदम छोटे से होते हैं। बैंक निफ्टी में ज़्यादा से ज़्यादा 20 पॉइंट, निफ्टी में ज़्यादा से ज़्यादा 6 से 7 पॉइंट, स्पॉट की बात कर रहा हूँ। स्टार्ट करते हैं फिलहाल विद टाइम। कमेंट्स में मैं आपको पूछूँगा, उसका जवाब मुझे बता देना, तो मुझे पता चल जाएगा कि क्या-क्या आपने समझा है अभी तक और क्या-क्या बाकी है। गाइस मंथली टाइम फ्रेम पर आएँगे हम। मान लो यहाँ पर हमें ट्रेड करना है, ठीक है, इस लेवल पर हमें ट्रेड करना है, मान लो इस लेवल पर हमें ना ट्रेड करना है, ठीक है, इस वाले लेवल पर हमें ट्रेड करना है। तो हमें ना मंथली टाइम फ्रेम पर आकर कुछ लाइंस ड्रॉ कर लेने हैं। फर्स्ट इसका ध्यान रखो, फर्स्ट इसका ध्यान रखो कि यहाँ पर आकर आपको लाइंस ड्रॉ कर लेने हैं, ठीक है। एक लाइन मुझे ये दिखा, क्यों दिखा? बिकॉज आप देख सकते हो ये एक ऐसा मैजिकल लाइन है जहां पर मार्केट टच होते ही नीचे आ रहा है, टच होते ही नीचे आ रहा है। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार मार्केट ऑलरेडी ऐसा कर चुका है। यहां पर हमें नेक्स्ट टाइम कुछ ऐसा मिल सकता है। देखो नेक्स्ट टाइम मुझे कुछ ऐसा मिल सकता है कि मार्केट या तो एकदम सा स्ट्रगल करके इसको ब्रेकआउट करे या तो फिर से इसको रेस्पेक्ट करके नीचे की तरफ आ जाए। देखते हैं क्या होता है।
तो यहाँ पर ब्रेकआउट करने की कोशिश किया जा रहा है, ठीक है, ब्रेकआउट करने की कोशिश किया जा रहा है, बट बार बार आपको दिख रहा है कि मार्केट यहाँ पर इसको रिजेक्ट कर रहा है। मतलब क्या है, सप्लाई अभी भी है इसमें, ठीक है। तो लगभग एक डेढ़ हफ्ता दो हफ्ता मार्केट में यहाँ पर भी सप्लाई मिला, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, राइट, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ। सो इसको बोलते हैं सप्लाई जोन, ठीक है। तो चलो, मैंने जैसे आपको बोला था कि मुझे ऐसे वाले लेवल पर ट्रेड लेने हैं, ठीक है। मैं आपको फ्रंट एज भी करके दिखाऊंगा गाइज। इस स्ट्रैटेजी को सबसे ज़्यादा फायदा आप तब लगा सकते हैं जब आप स्टॉक में कर रहे हैं, स्टॉक में कर रहे हैं, बहुत बढ़िया फायदा आप लगा सकते हैं, ठीक है। आपको लेवल्स ड्रॉ करने हैं मंथली टाइम फ्रेम पर, the most touched points, the most touched points. जैसे, जैसे सबसे ज़्यादा टच कौन-कौन से पॉइंट्स किए गए हैं, जैसे ये वाला लाइन अगर खींचोगे आप तो यहाँ पर आपको दिखेगा इसका क्लोजिंग, इसका कैंडल का लो, इसका कैंडल का हाई, इसका कैंडल का लो, इसका क्लोजिंग, ठीक है, इसका क्लोजिंग, इसका लो, इस, इस वाले कैंडल का लो। आपको यहाँ पर मैक्सिमम टच मिल रहा है, राइट, आपको यहाँ पर मैक्सिमम टच मिल रहा है। और कुछ लाइंस यहाँ पर बनाने के लिए है क्या? बिल्कुल है, एक ये वाला लाइन भी बनाने के लिए है। आपको मंथली टाइम फ्रेम पर आकर ये काम करना है, ठीक है। आप इस पर ज्यादा से ज्यादा बैक टेस्ट करो, बिकॉज आप जब बैक टेस्ट करोगे आपको यही सारे चीजें ना बहुत इजीली कंफर्मेशन के साथ ट्रेड आपको मार्केट में देंगे। ये वाला लाइन इसीलिए खींचा, इसका क्लोजिंग आप देख सकते हो, इसका ओपनिंग, ठीक है, इसका ओपनिंग, इस वाले कैंडल का हाई, इस वाले कैंडल का हाई, इस वाले कैंडल का क्लोजिंग, ठीक है। कहीं तो इन दो लाइंस जो हमने ड्रॉ किए हैं इनके अंदर कुछ तो मैजिक है जो कि इसको बार-बार मार्केट रिस्पेक्ट कर रहा है। वीकली टाइम फ्रेम पर हमें थोड़ा सा और प्रिसाइज लेवल्स कंफर्मेशन के साथ मिल जाएंगे। तो हमें वीकली टाइम फ्रेम में दो लेवल्स मिले हैं, ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम पर दो लेवल्स मिले हैं। एक ये वाला लेवल परफेक्शन के साथ बिल्कुल ड्रॉ किया हुआ है, एक लेवल मुझे वीकली टाइम फ्रेम पर एक और लेवल ड्रॉ करना है। गाइस इंट्राडे ट्रेड करने के लिए बता रहा हूं मैं, ठीक है, इंट्राडे ट्रेड करने के लिए ये लेवल्स आपको ड्रॉ करने जरूरी है, ठीक है। इंट्राडे ट्रेड करने के लिए ये लेवल्स आपको ड्रॉ करना जरूरी है। तो ये जब आपने ड्रॉ कर लिया, ये वाला लेवल जब आपने ड्रॉ कर लिया, तब आपके पास क्या रहेगा, एक और लेवल मिल गया वीकली टाइम फ्रेम पर, एक ऊपर का कोई और मिल रहा है क्या? जितने भी लेवल्स आपको विथ, आ, डिक्रीजिंग टाइम फ्रेम मिलता रहे आप उनको ड्रॉ करते रहो, ठीक है, आप उनको ड्रॉ करते रहो। यहाँ पर और कोई लेवल्स वैसे मिला नहीं है, बट हाँ मुझे यहाँ पर एक लेवल ड्रॉ करने का मन कर रहा है, बिकॉज यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्रॉपर गैप डाउन के बाद मार्केट यहाँ पर रिटेस्ट कर रहा है और आप देखोगे ये एक बियरिशनेस शो कर रहा है, ठीक है। फिलहाल वीकली टाइम फ्रेम पर है हम लोग। अब डेली टाइम फ्रेम पर चलते हैं, डेली टाइम फ्रेम पर क्या है वो देखते हैं।
डेली टाइम फ्रेम पर हम जब आए तो ठीक है गाइज, ये थोड़ा सा स्लो दिख रहा ज़रूर है, बट ये बहुत फास्ट स्ट्रैटेजी है और आपको डेली पाँच से दस मिनट, सिर्फ पाँच से दस मिनट आप इस पर इन्वेस्ट करोगे, आपको बहुत तगड़े तगड़े प्रॉफिट्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो आप देखोगे जहां अब नेक्स्ट डे पर मुझे ट्रेड करना है, मेरा प्रीवियस डे का जो लो था और मेरा हाई था, ये इन दोनों लाइंस के अंदर आ चुके हैं ऑलरेडी, आ, आ, मतलब ऑटोमेटिकली वीकली टाइम फ्रेम से ड्रॉ कर हुआ, ठीक है। तो अब मुझे इसके अंदर ही ट्रेड करना, राइट। कल मार्केट इसके अंदर ओपन करेगा तो मैं वन आवर टाइम फ्रेम पर भी कुछ लेवल्स बना लेता हूं जो कि कल मार्केट में हुआ था। मुझे मार्केट ओपन करने से पहले, मैं अभी मार्केट ओपन होने वाला है उससे पहले मैं pre analysis, pre market analysis कर रहा हूं। मुझे इतना पता चल गया है कि मार्केट का जो रेंज है 16,773 और 17,182, इन दोनों रेंज के अंदर मार्केट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक है। ये बहुत बड़े पॉइंट्स है मार्केट में, एक ही दिन में इतने बड़े मूवमेंट्स हुए थे, ठीक है, एक ही दिन में इतने बड़े मूवमेंट्स हुए थे। ये वन आवर के कैंडल्स है गाइस, मजाक नहीं है। 400 पॉइंट निफ्टी ने मूव किया था, ठीक है। मुझे आज भी वो दिन याद है, आज भी वो दिन याद है जब मार्केट ने इतना बड़ा मूव किया था और हमने बहुत बड़े प्रॉफिट्स कमाए थे। हमने यहाँ पर इस दिन बैंक निफ्टी में आठ सौ रुपये, आठ सौ पॉइंट्स, ठीक है, 800 पॉइंट्स निकाले थे। तो ऐसे दिन भी हुए थे हमारे साथ। तो चलो यहाँ पर मुझे दो लेवल्स हमें मिल गए, ठीक है। तो दो लेवल्स मुझे मिल गए। अब कल के लिए मुझे ट्रेड निकालना है, कल के लिए मुझे ट्रेड निकालने के लिए मुझे इन्हीं लेवल्स के अंदर काम करना है, ठीक है। चलो अब लेवल्स तो मेरे सारे दो लेवल्स मैंने निकाल के रखे हुए हैं। अब थोड़ा सा ना और थोड़ा सा बारीकी के साथ थोड़ा सा अगर इन कल के हिसाब से जो भी डिमांड एंड सप्लाई हुए थे उन लेवल्स को अगर ड्रॉ करके रखूं, उन लेवल्स को अगर ड्रॉ करके रखूं तो शायद कुछ मुझे हेल्प मिल सकता है। ये एक सप्लाई कल मार्केट ने दिया था। चलो अब और कुछ शायद ज़रूरत नहीं है, बाद में देख लेंगे, ठीक है, बाद में देख लेंगे। चलो मार्केट ओपन होने दो, मार्केट को ओपन होने दो, मार्केट में हम लोग ट्रेड लेंगे, ठीक है, मार्केट में हम लोग ट्रेड लेंगे। तो ये जो कैंडल मार्केट मूव कर रहा है, ये वाला जो कैंडल मार्केट मूव कर रहा है, ये इस दिन का मार्केट ने मूव किया, ठीक। फिर से हमें एंट्री मिल रहा है बिल्कुल प्रॉपरली यहाँ पर, फिर से यहाँ से लेकर यहाँ तक का एंट्री अच्छा खासा है, बहुत ज़्यादा पॉइंट है, ये छोटा पॉइंट आपको दिख रहा ज़रूर है बट अच्छा खासा पॉइंट मिल रहा है, ठीक है। रिटेस्ट करके फिर से ये लाइन आपके सामने मैंने ड्रॉ किया, ये लाइन आपके सामने मैंने ड्रॉ किया गाइस, ये तो अगले दिन का ब्रेकआउट है, मतलब गैप अप ओपनिंग है गाइस। यहाँ पर ये वाला लाइन पहले से ड्रॉ नहीं किया था, ये आपके सामने ड्रॉ किया। मुझे weekly time frame, monthly time frame ने, ये मैजिक है गाइस, ये मैजिक है। मंथली टाइम फ्रेम और वीकली टाइम फ्रेम ने मुझे बता दिया कि मार्केट इन दोनों के बीच में ह्यूज ds reversals है, ये ds reversal, ये ds reversal, ये डिमांड वाला रिवर्सल, ये सप्लाई वाला रिवर्सल, बट उसके बीच में ही प्रीवियस डे का भी ds reversal होता है, प्रीवियस डे का भी ds reversal होता है। आपको देखना है हाई लिक्विड जोन। अब हाई लिक्विड जोन समझाता हूँ इसके अंदर। देखो गाइज, ये तीन पॉइंट्स मैंने आपके सामने अभी अभी ड्रॉ किया। तीन पॉइंट्स में से मैंने यहाँ पर एंट्री करने का चूज किया, राइट। आपके सामने मैंने यहाँ पर एंट्री करने का चूज किया और मार्केट ने अच्छा खासा मूव दे दिया। तो यहाँ पर जो ये, ये एक लेवल आपको दिख रहा है, यहाँ पर आप एक लेवल को देख सकते हो। ये एक ऐसा जोन है जहाँ पर कि सप्लाई इतना ज़्यादा हुआ है कि इस वाले पॉइंट के ऊपर एक भी बंदा बायर था ही नहीं। तो यहाँ पर अगर कभी भी मार्केट आता है तो बायर्स भैया डरे हुए रहेंगे, अगली बार फिर से भी आएगा ना, फिर डरा हुआ रहेगा। तो यहाँ पर आप बिना सोचे तीन चार रुपए का स्टॉप लॉस लगाकर यहाँ पर एंट्री कर सकते हो पुट साइड, ठीक है, बिकॉज ये एक ds reversal है, बिकॉज ये एक ds reversal है। सेम तरीके से मुझे यहाँ पर भी एक कल के टारगेट, कल के लेवल के हिसाब से मुझे यहाँ पर भी एक बहुत ही बढ़िया हाई लिक्विडिटी जोन मिला। कैसे? मुझे दिख रहा है कि मार्केट जो, जो हाई लगा रहा था, जो कैंडल, उस कैंडल ने हाई लगाते लगाते उसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गया, आ गया। अगले वाले कैंडल में भी प्रॉपर रिजेक्शन, उसके अगले वाले कैंडल ने तो प्रीवियस हाई वाले कैंडल को तो तोड़ ही दिया। तो ये प्रॉपर एब्स्ट्रैक्ट एंट्री बनता है। अगर एब्स्ट्रैक्ट एंट्री आपको पता है तो आप जरूर, आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर प्रॉपर एंट्री बनता है। तो जैसे कि प्रीवियस हिस्ट्री मेरे पास था कि मार्केट ने इस हाई को तोड़ा है, मार्केट ने इस हाई को तोड़ा है, मतलब इस हाई को तोड़ नहीं पा रहा है और ह्यूज सप्लाई यहाँ पर आया है, तो इसी सप्लाई, इसी लिक्विडिटी का मैं फिर से इस्तेमाल करूंगा, इससे फिर से इस्तेमाल करूंगा। मुझे बाद में आज मार्केट में अचानक से यहीं पर एक एंट्री दोबारा दिखा, वहां पर मैंने एंट्री किया। मुझे इन सब से कोई मतलब नहीं है, मुझे तो मार्केट ओपन होने के बाद यहाँ पर मार्केट दिखा, तो जैसे ही मार्केट में मैंने यहाँ पर एक और कैंडल देखा, मैंने यहाँ पर एंट्री करने का बताया। मैंने आपको बताया कि यही सप्लाई जोन है और मार्केट इसी को रेस्पेक्ट करके नीचे की तरफ आएगा, और ऑलरेडी मार्केट ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है। ऊपर एक ds reversal जो कि हमें डेली टाइम फ्रेम पर मिल चुका था। अगर मार्केट से पहले हम लोग यहाँ पर आते, मतलब इससे पहले अगर आते तो हमें शायद यहीं पर पुट साइड का मौका मिल सकता था। अब गाइस देखते हैं डिमांड जोन कैसा काम करता है। मार्केट को डिमांड जोन तक आने दो, ठीक है। मार्केट डिमांड जोन तक आया ही नहीं, गैप अप हो गया, ठीक है। ये गैप अप हमारे स्ट्रैटेजी के अंदर नहीं है, ठीक है। तो डिमांड एंड सप्लाई पर ऐसे ही आपको पांच मिनट टाइम फ्रेम पर काम करना है। वी-, मंथली टाइम फ्रेम के बाद वीकली टाइम फ्रेम पर आना है, वीकली टाइम फ्रेम के बाद डेली टाइम फ्रेम पर आना है, ठीक है। ऐसे करके आपको काम करते रहना है, ठीक है। सेम वे बैंक निफ्टी पर अगर हम देखते हैं तो बैंक निफ्टी पर अगर आप देखोगे तो इसका ना ऐसे एक ये लाइन बन रहा है, बन रहा है कि नहीं बन रहा है, आपको आपको ऐसे करके ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना कोई नहीं सिखाया है, आई गारंटी, ठीक है, आई गारंटी आपको ऐसे करके ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना कोई भी नहीं सिखाया है। मंथली टाइम फ्रेम पर जाओ, पीछे से कौन सा सप्लाई आ रहा है उसका ख्याल रखो, उसका ध्यान रखो, कहीं वो बाद में आपका नीचे मार्केट गिरा ना दे, राइट। ये सारी चीज़ें आपको ख्याल रखने पड़ते हैं, ध्यान रखने पड़ते हैं, ठीक है, ध्यान रखने पड़ते हैं। मार्केट ने इसको डॉट रिवर्सल दिया है, दिया है कि नहीं दिया है, दिया है कि नहीं दिया है। ओके गाइज, अभी आगे मैं आपको स्टॉक में ट्रेड्स बताऊं, बैंक निफ्टी का बताऊं, उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि I am pretty much sure कि लगभग यार सिक्सटी परसेंट लोग हमारे पास अभी है, अभी देख रहे हैं, अभी भी वेट कर रहे हैं। फोर्टी परसेंट चले गए होंगे because they have no such kind of intention कि वो अपने टाइम का थोड़ा सा समय यहाँ पर इन्वेस्ट करें, बिकॉज, बिकॉज वो पैसे मार्केट में बर्बाद कर सकते हैं, लॉस ले सकते हैं, बट ये ऐसे कुछ चीज़ें सीख नहीं सकते हैं। इसीलिए मैंने बोला ना कि ये आपके लाइफ का द मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने यहाँ तक देख लिया, मतलब बस भाई बस बस बस, इसका बैक टेस्ट कर लो एंड बैक टेस्ट कर लो बस, उसके बाद आप मेरे साथ नौ बजे डेली लाइव आ जाओ, आ जाना। You will, you will see a different person in yourself and आपका बैंक बैलेंस भी चेंज होता रहेगा। जस्ट बिलीव मी, इसी लेवल्स पर मैं जब ट्रेड लूँ ना यूट्यूब पर लाइव ट्रेडिंग में, उस टाइम पर समझना कि ओह यस, अभय सर ने तो ये चीज़ बताया था और इसी लेवल पर मार्केट ने मूव किया है। गाइज, इसीलिए मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में एक मिलियन सब्सक्राइबर यही वीडियो करवाएगा, ठीक है। तो चलो सब्सक्राइब इस वीडियो को ना यार, आप एक काम करना, अपने सभी सर्कल में शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ताकि लोगों को ना इतना इजीली ट्रेड मिलना स्टार्ट हो जाए, ठीक है। Demand zone and supply zone का जो लेवल्स है वो मैं बहुत सारे वीडियोस ले आऊँगा इसके बाद, ठीक है, बहुत सारे वीडियोस ले आऊँगा। और अगर आपको बिल्कुल बेसिक से एडवांस्ड ऑप्शन बाइंग तक का कोर्स सीखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से ज्वाइन कर लेना। कुछ कूपन कोड रहेगा तो उसको यूज कर लेना, ठीक है। चलो अब तो बैंक निफ्टी में ये वाला लेवल मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है, मंथली टाइम फ्रेम पर ये वाला लेवल है। अच्छा अच्छा सुनो, यहाँ पर तो ट्रेड करूंगा नहीं बिकॉज एकदम ऑल टाइम हाई पर आया है, आपको समझने में थोड़ा सा दिक्कत होगा, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर अगर देखें, यहाँ पर मान लो यहाँ पर मुझे ट्रेड करना है, ठीक है, यहाँ पर मुझे मान लो ट्रेड करना है, मान लो मुझे यहाँ पर ट्रेड करना है, ठीक है, इस वाले लेवल पर मान लो ट्रेड करना है। तो ट्रेड करने से पहले मैं क्या करूंगा, ड्रॉ करूंगा। मंथली टाइम फ्रेम पर आया, राइट, मंथली टाइम फ्रेम पर आया, मैंने देखा यार प्रीवियस तो ज़्यादा कुछ हिस्ट्री है नहीं, तो जैसा है वैसा ही करेंगे, राइट। तो जैसा है वैसा ही अगर करना है तो मुझे वही सेम तरीके से क्या करना है, मैक्सिमम पॉइंट्स निकालने हैं, मैक्सिमम टच पॉइंट्स निकालने हैं। अगर मैंने इसका टच पॉइंट निकालता हूँ तो मुझे एक इंपॉर्टेंट लेवल मिलता है, जिस लेवल पर मार्केट में पहले एक ह्यूज सप्लाई मिला था और उसके बाद एक ह्यूज डिमांड मिला, दो बार, तीन बार, चार बार, अब की बार भी मार्केट इसको तोड़ने नहीं दिया और कैंडल इसके ऊपर ही क्लोजिंग का दिखा रहा है, राइट, मंथली टाइम फ्रेम का। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन हमने ड्रॉ कर लिया, बहुत ही अच्छा, अच्छा इस लेवल को इसने रेस्पेक्ट किया है। अच्छा, एक लाइन ये ड्रॉ करते हैं, इससे क्या होगा, इस वाले कैंडल का हाई, इस वाले कैंडल का हाई, इस वाले कैंडल का क्लोजिंग, इस वाले कैंडल का लो, इस वाले कैंडल मतलब इस वाले कैंडल का, इस वाले कैंडल का भी इसमें रेस्पेक्ट कर रहा है, राइट। ये लेवल मैंने ड्रॉ कर लिया है गाइस। ये दो लेवल अभी के लिए मार्केट में हमारा रेंज बन सकता है, राइट। अभी के लिए हमारा रेंज बन सकता है। हमें तो उतना ज़्यादा हिस्ट्री नहीं पता है, हमें उतना पता है जितना कुछ चलते हुए आ रहा है कुछ महीनों से। तो अब ना छोटे टाइम, छोटे टाइम फ्रेम पर जाते हैं, मंथली टाइम फ्रेम जैसा time frame, weekly time frame पर जाते हैं। तो वीकली टाइम फ्रेम पर हमें दिख रहा है गाइस, एक नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः कैंडल पर ह्यूज सप्लाई आया है और मार्केट इस लेवल के ऊपर सस्टेन या फिर क्लोज कर ही नहीं पाया है, ठीक है, कर ही नहीं पाया है। तो हमें जब जब मार्केट इस लेवल पर आता हुआ दिखा है तब तक मार्केट नीचे की तरफ आया है। तो पहले तो ये सप्लाई किया, उसके बाद भी सप्लाई आया, फिर जब ब्रेकआउट किया उसके बाद मार्केट ने इसी लेवल को अच्छे से रेस्पेक्ट भी किया ब्रेकआउट के लिए। तो ये दो लेवल को मार्केट ने अभी मुझे वीकली, वीकली टाइम फ्रेम पर दिख रहा है कि मार्केट ने इस लेवल को ब्रेकआउट कर दिया है। तो वीकली टाइम फ्रेम पर मुझे एक और लेवल ड्रॉ करने को मिल रहा है। जितने हो सके उतने लेवल्स ड्रॉ करते रहो, सप्लाईज ड्रॉ करते रहो। देखो ये सप्लाई हुआ है नहीं हुआ है, सप्लाई हुआ है ना, एक ये सप्लाई, एक ये सप्लाई, एक ये सप्लाई। गाइज अगर अभी तक आपने देख लिया है तो जरूर लिखे, जरूर कमेंट सेक्शन पर लिखे कि यस सर निफ्टी का ds reversal understood, bank Nifty का देख रहे हैं, ठीक है। और गाइज अभी तक क्या आपने कभी भी मेरे ds reversal पर ट्रेड किया है? अगर किया है तो कितने प्रॉफिट्स आपने किया है जरूर बताना। तो यहां पर आप देखोगे कि ये जो सप्लाई जोन है मार्केट इसको रेस्पेक्ट करने वाला है। कुछ देर के लिए देख लेते हैं कि करता है कि नहीं करता है, इस वाले सप्लाई जोन को रेस्पेक्ट करेगा या नहीं करेगा। गैप अप ओपन हुआ है तो अभी फिलहाल कर रहा है। फिलहाल अभी यहाँ पर मार्केट ने कुछ टाइम के लिए मार्केट ने बिल्कुल किया है, बिल्कुल यहाँ पर फिर से सप्लाई आया है। तो इसको बोलते हैं demand zone and supply zone. Guys बहुत बार ऐसा हुआ है ना आपके साथ कि अभय आपके साथ बैठकर लाइव ट्रेड कर रहा है, स्टॉप लॉस हिट हो रहा है, फिर भी अभय ने बोला है नहीं स्टॉप लॉस आप लोगे नहीं, बिकॉज स्टॉप लॉस अगर ले लोगे तो शायद लॉस लेकर चले जाओगे, बट अभी अगर स्टॉप लॉस पर हिम्मत पकड़कर मेरे साथ वेट करते हो तो आपको इसी ट्रेड में बहुत बड़े प्रॉफिट्स मिलने वाले हैं। तो सेम वेज गाइस हमें ds रिवर्सल्स पर ही ऐसे कॉन्फिडेंस मिलते हैं। एंड अभी आपके सामने हुआ, अभी आपके सामने हुआ, राइट। तो चलो आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। तो मार्केट में इसी लेवल पर फिर से सप्लाई मिला। ये बड़े टाइम फ्रेम पर मैंने दिखा दिया। अब बड़े टाइम फ्रेम पर तो आप ट्रेड नहीं करोगे, छोटे टाइम फ्रेम पर ही आपको ट्रेड करना है। तो छोटे टाइम फ्रेम पर आपको मान लो ये डेली टाइम फ्रेम है, इसने यहाँ पर कैंडल क्लोज किया है इसके ऊपर, ये इंपॉर्टेंट लाइन मैंने आपके सामने ड्रॉ किया, इंपॉर्टेंट लाइन, इसके ऊपर कैंडल ने अगर क्लोज किया है तो हमारे पास ये पूरा का पूरा जो रेंज है, ये पूरा रेंज खाली छूट गया है, ये पूरा रेंज खाली छूट गया और मार्केट यहाँ से यहाँ तक ही आएगा। और अगर नीचे जाता है तो इससे नीचे जाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा बिकॉज कैंडल ने इस वाले लाइन के ऊपर क्लोज कर दिया है। तो ds reversal में मुझे एक ये लेवल है और एक ये लेवल है, इन दो लेवल के बीच में एक मोमेंटम देखने को मिल रहा है। बट उससे पहले मैं जैसे पिछले निफ्टी में दिखाया था कि छोटे टाइम फ्रेम पर आकर भी हमें लाइंस ड्रॉ करने ज़रूरी है, छोटे टाइम फ्रेम पर भी आकर हमें लाइंस ड्रॉ करने ज़रूरी है। तो अगर मैं यहाँ पर लाइंस ड्रॉ करूँ, एक लाइन यहाँ पर मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, तो ये भी एक सप्लाई जोन है। फिलहाल मार्केट ने जहाँ पर क्लोज किया है तो मुझे ये दो लेवल्स मिल गए, सप्लाई एंड डिमांड। ठीक, डेली टाइम फ्रेम पर मुझे अच्छा खासा सप्लाई एंड डिमांड मिल गया। अब इसके हिसाब से मुझे ट्रेड करना है, ठीक है, इसके हिसाब से मुझे अब ट्रेड करना है। 15 मिनट्स पर चलते हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। तो 15 मिनट्स के हिसाब से भैया देखो मार्केट में ये भी एक बहुत तगड़ा सप्लाई हुआ है, हुआ है कि नहीं हुआ है? ये सप्लाई तो अच्छा खासा है, मार्केट एक पॉइंट इसके ऊपर जा ही नहीं पाया, एक विक का एक कोण भी इसके ऊपर नहीं जा पाया है। तो गाइज क्या मुझे यहाँ पर पुट लेना है या फिर मुझे यहाँ पर पुट लेना है, देखते हैं, ठीक है, देखते हैं कि कहाँ पर पुट लेने से मिलेगा। मुझे लगता है कि प्रीवियस डे का जो सप्लाई है वो ज़्यादा काम करेगा, ना कि पुराना वाला, ठीक है, ना कि पुराना वाला। अगर यहाँ पर मान लो सप्लाई हो भी जाता है, मान लो यहाँ पर सप्लाई अगर नहीं होता है, स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, तो मैं फिर से यहाँ पर ट्रेड ले लूंगा, ठीक है। चलो देखते हैं फिलहाल कैसा जाता है। अरे मार्केट तो गैप डाउन ओपन हो गया है। अब गैप डाउन ओपन हुआ है तो मार्केट में डिमांड जोन देखना है। डिमांड जोन कहां पर है? ये वाला लाइन डिमांड जोन है और इसी लाइन पर हमें एब्स्ट्रैक्ट एंट्री पर डिमांड जोन मिल सकता है। बिल्कुल आप देखोगे इस वाले कैंडल के ऊपर बस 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 एब्स्ट्रैक्ट एंट्री बन चुका है। यहाँ पर एंट्री और यहाँ पर स्टॉप लॉस और टारगेट आपको पता ही है, यहाँ तक आपको पता है एब्स्ट्रैक्ट एंट्री कैसे करते हैं। एब्स्ट्रैक्ट एंट्री कैसे करते हैं, 253 का पॉइंट्स आपको मिल जाएगा। देखो कैसे मिलता है, बहुत आराम से मिल, मिल, मिल जाएगा बैंक निफ्टी में, बहुत आराम से मिल जाएगा, बहुत आराम से। रिटेस्ट हुआ, फिर मार्केट ऊपर गया। अब की बार मार्केट ने बहुत बढ़िया रिटेस्ट किया और रिटेस्ट पर बहुत मुश्किल से मार्केट यहाँ पर सस्टेन किया और पूरा डिमांड जोन को तोड़ दिया, राइट। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि पूरा डिमांड जोन टूट गया है यहाँ पर गाइस, ठीक है। ऐसा भी होगा तो आपको स्टॉप लॉस लेकर चलना है। 57 रुपीस का स्टॉप लॉस था, बट मार्केट ने 100 पॉइंट से ज़्यादा मूवमेंट भी कर दिया था। ऐसा नहीं है कि मूवमेंट बिल्कुल नहीं किया। तो यहाँ पर डिमांड जोन टूटा है, बट टूटने से पहले अच्छा खासा प्रॉफिट भी दिया है, ठीक है। तो ऐसे भी स्टॉप लॉस हो सकते हैं, आपके सामने हुआ है, मुझे यहाँ पर छुपाने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो ये शायद उतना स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन नहीं था। डेली टाइम फ्रेम पर एक और बार चेक कर लेते हैं कि आखिर मार्केट यहाँ पर क्यों टूटा है। ओके, डिमांड जोन, ये एक्चुअली डिमांड जोन नहीं था, ये हमने छोटे टाइम फ्रेम पर ड्रॉ किया था एक छोटे ट्रेंड लाइन के साथ। एक्चुअल डिमांड जोन तो बहुत नीचे है। अच्छा, मुझसे ही कुछ गलती होगी यहाँ पर एंट्री करवाना, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट नीचे वाले डिमांड जोन पर जा रहा है। अब नीचे वाले डिमांड जोन पर अगर जा रहा है, उससे पहले एक बार आप ये देख लो कि ये जो सप्लाई जोन है, मार्केट इस सप्लाई जोन को कैसे रेस्पेक्ट कर रहा है। अभी फिलहाल जो मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है ना, इस सप्लाई जोन को रेस्पेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, नीचे की तरफ आ रहा है। और आप यहाँ पर देखोगे कि सप्लाई जोन पर मार्केट ने बहुत अच्छा रेस्पेक्ट कर लिया है और, और नीचे की तरफ जा रहा है, सप्लाई जोन से ये पूरा नीचे की तरफ जा रहा है। ओके गाइस सुनो, ये वाला वीडियो मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा, इस वीडियो को पार्ट वन करते हैं, नेक्स्ट वीडियो को पार्ट टू में पूरा समझाऊंगा और अच्छे से समझाऊंगा। और स्पेशली आपको सीखना ज़रूरी है कि ds reversal पर, बैंक निफ्टी पर, निफ्टी पर इंट्राडे ट्रेड कैसे करते हैं। उसके बाद आपको सीखना है कि इंट्राडे ट्रेड करने पर जो प्रॉफिट्स होते हैं उन प्रॉफिट्स को कैसे स्विंग ट्रेड करें, जिसमें कि दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट पर लॉट डेली हमें इनकम हो सके, मतलब मंथली इनकम हो सके स्टॉक्स से, ठीक है। ओके गाइस, इस वीडियो को यहाँ तक कंप्लीट करते हैं। वीडियो में जो भी डाउट होता है पूछना, कुछ भी आपको मुझे बताना है बताना, ठीक है। और, अम, सारा सब कुछ मैंने बता दिया है इस वीडियो में। लाइक कर करके, लाइक कर करके, अम, सब्सक्राइब करो जल्दी से। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट पर।